नमस्कार श्रोताओं, दूरस्थ एवं मुक्त शिक्षा और संस्कृति की आवाज ये है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का community radio hello Haldwani 91.2 megahertz की रेडियो तरंगों पर आप इसे सुन पा रहे हैं। कार्यक्रम है स्टूडेंट कॉर्नर और आज स्टूडेंट्स के लिए हम लेकर आए हैं वेदों में विज्ञान पर एक व्याख्यान जो कि प्रस्तुत कर रही हैं एम.बी.पीजी कॉलेज हल्द्वानी में फिजिक्स डिपार्टमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर doctor सुधा पाल। तो आइए सुनते हैं डॉक्टर सुधा पाल को।
मैं डॉक्टर सुधा पाल, भौतिक विज्ञान विभाग, एम.बी.पीजी कॉलेज हल्द्वानी नैनीताल से आप सबके समक्ष उपस्थित हूँ एक चर्चा लेकर, जिसका विषय है वेदों में विज्ञान। वेदों में ज्ञान और विज्ञान का अनंत भंडार विद्यमान है। वेद आर्य जाति के प्राण स्वरूप हैं। वेद विश्व संस्कृति के आधार स्तंभ हैं। पुराने समय के ऋषि मुनियों ने विज्ञान विषय पर गहन चिंतन मनन किया था। विज्ञान से संबंधित जानकारियां हमारे वेदों, ब्राह्मणों, वेदांगों और उपनिषदों में उपलब्ध हैं। वेदों में भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, वनस्पति शास्त्र, जंतु विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कृषि, गणित शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, वृष्टि विज्ञान, पर्यावरण, भूगर्भ विज्ञान आदि विषयों पर जानकारी उपलब्ध है। आचार्य कौटिल्य, वराहमिहिर, आर्यभट्ट आदि ने अपने अपने विषयों में विज्ञान की विभिन्न विधाओं का उल्लेख किया है। वैज्ञानिक शब्दावली भी हमारे वेदों में यथास्थान प्रयोग की गई है। वेदों के विषय में मनु का ये कथन सारगर्भित है कि सर्व ज्ञानमयो ही सह, अर्थात वेदों में सभी विधाओं के सूत्र विद्यमान हैं। वेदों में धर्म, आचार शिक्षा, नीति शिक्षा, सामाजिक जीवन, राजनीतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, आयुर्वेद आदि से संबद्ध पर्याप्त सामग्री उपलब्ध है। वेदों के अनंत विज्ञान के भंडार से आधुनिक विज्ञान की ओर दृष्टि डालें, जो कि आज के इस युग में प्रचलित है, तो हमें ये मिलेगा कि यजुर्वेद मंत्र तीन बटा छह में कहा है कि प्रत्यक्ष गति करने वाला भूगोल आदित्य अर्थात सूर्य रक्षक के चारों ओर गति करता हुआ अंतरिक्ष में घूमता है। इसका आशय यह है कि पृथ्वी अग्नि और जल से उत्पन्न होती है। सूर्य पृथ्वी के पिता हैं, जिस कारण पृथ्वी आकर्षण शक्ति से आकाश में सूर्य के चारों ओर अपनी कक्षा में भ्रमण करती है।
सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के भ्रमण से ही दिन रात, शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष, ऋतुएँ तथा उत्तरायण एवं दक्षिणायन काल विभाग बनते हैं। यही सब तो आधुनिक विज्ञान की खोज है, जो अनादिकाल से वेदों में पहले से ही उपलब्ध है। ऋग्वेद में कहा कि सूर्य अपनी किरणों से सरोवर आदि का पानी भाप बनाकर ऊपर ले जाता है और वर्षा ऋतु में पुनः पृथ्वी पर बरसाता है। सूर्यदेव बादलों में स्थित पानी को अपनी तीक्ष्ण किरणों द्वारा बारिश करते हैं और नदी नालों व समुद्र आदि को पानी से भर देते हैं। ऋग्वेद में पानी से बिजली उत्पादन को भी बताया गया है, जिससे इंसान अनेका अनेक लाभ ले रहा है। ऋग्वेद ने ही ऐसे यान की चर्चा की है, जिसमें तीन दिन या चार दिन बैठकर यात्रा कर दूरस्थ पहुँचा जा सकता है। ऋग्वेद में पदार्थों को पीसकर या छोटा करके खाने की विधि का भी उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में एक से लेकर अनंत संख्याओं का ज्ञान दिया गया है, जिसमें शून्य का ज्ञान भी है। यहीं पहाड़ों का भी उल्लेख मिलता है। चिकित्सा विज्ञान की जानकारी हमें अथर्ववेद से मिलती है। सामवेद में बताया गया है कि परमेश्वर के असंख्य लोक एक साथ घूम रहे हैं, परंतु आपस में टकराते नहीं। अर्थात अंतरिक्ष में ग्रह घूम रहे हैं, परंतु आपस में कभी टकराते नहीं हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि तिनके से लेकर ब्रह्मांड तक का संपूर्ण ज्ञान व विज्ञान का संग्रह चारों वेदों में है। आचार्य कणाद ने लगभग 2600 साल पहले अपने ग्रंथ में परमाणुओं के गुणों के बारे में लिखा है, जिसमें उन्होंने बताया कि ब्रह्म या सत्व परमाणुओं को इंगित करता है, क्योंकि ब्रह्मा के पास ब्रह्मांड बनाने का दायित्व था। यही ब्रह्म का अर्थ प्राचीन ग्रंथों में अणु या परमाणु के स्थान पर प्रयोग किया गया है। अणु परमाणुओं के बंधन से बनते हैं। हर एक अणु के पास अपने गुण होते हैं, जो परमाणुओं के गुणों से भिन्न होते हैं। वस्तुतः जब वह अणु बनाते हैं तो परमाणु एक परिवर्तन से गुजरते हैं। सभी तरल पदार्थ, गैस और ठोस पदार्थ अणुओं द्वारा बनते हैं और उन्हें आंतरिक रासायनिक ऊर्जा एंट्रोपी द्वारा एक साथ रखा जाता है। आचार्य कणाद ने समझाया कि मॉलिक्यूल्स अर्थात परमाणुओं के बीच एक दूसरे के साथ गठबंधन करने के लिए एक अंतर्निहित बंधन है।
वेदों में ये भी बताया गया कि चट्टानों के ऊपर बहता पानी घर्षण पैदा करता है, जिससे अपक्षय और क्षरण होता है, जो कि चट्टानों पर जमा हो जाता है, जिससे एक बाढ़ का मैदान बन जाता है। शक्तिशाली गंगा नदी ने भारतीय उपमहाद्वीप को एक चट्टानी पठार से उपजाऊ जलोढ़ मैदान में बदल दिया है। भौतिक व रसायन विज्ञान के मूल सिद्धांतों का वेदों में उल्लेख मिलता है, जिसमें परमाणु, अणु और घर्षण बल अंतर्निहित हैं, जो हमारे ब्रह्मांड को आकार देते हैं। हमारे वेद अनंत ज्ञान का भंडार हैं, जो जीवन, मृत्यु, संसार की रचना और पदार्थ विद्या का ज्ञान देते हैं। भूमंडल के प्रमुख चार अवयव जल, अग्नि, वायु और पृथ्वी हैं। इन चारों वस्तुओं के समीप ज्ञान को ही हम वेद कहते हैं। वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इनकी चार अलग-अलग संहिताएं हैं। भूमंडल में स्थित चार वस्तुओं में से जल के संबंध में सामवेद में वर्णन किया गया है। सामवेद में जल के रूपांतर कार्य तथा गुणों का ज्ञान वैज्ञानिक ढंग से विस्तार पूर्वक उपलब्ध है। ऋग्वेद से अग्नि के बारे में संपूर्ण जानकारी ली जा सकती है। वहीं वायु के कार्य, प्रकार आदि का विस्तृत ज्ञान यजुर्वेद में है। इसी कारण जल, अग्नि, वायु और मृदा को क्रमशः ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद कहा जाता है। आज जिसे हम मेडिकल साइंस के रूप में जानते हैं या विभिन्न टेक्नोलॉजीज के माध्यम से जिन उपकरणों के द्वारा अनेकों रोगों का उपचार किया जा रहा है, ये सभी चिकित्सा पद्धति सृष्टि के प्रारंभ में ही अर्थात अथर्ववेद में मिलती हैं। हमारे पूर्वजों ने अनेक ऐसे आविष्कार किए जिनका विचार मात्र भी आज के वैज्ञानिक नहीं कर सकते। वेदों में 18 प्रकार के वायुयानों का उल्लेख है। हमारे ऋषि मुनि सूर्य आदि अन्य मंडलों में जा सकते थे। हमारे आचार्यों को प्रकृति की आदि से अनंत अवस्था तक का पूर्ण ज्ञान था। प्राचीन समय के ऋषियों ने प्राकृतिक रचना को देखकर वेदों का क्रमानुसार तथा विस्तृत प्रचार प्रसार किया। उदाहरणार्थ, उत्तर प्रदेश में जल और वायु की अधिकता होने से विंध्य पर्वत के ऊपर साम और यजुर्वेद का प्रचार प्रसार किया तथा विंध्य से नीचे अर्थात दक्षिण प्रदेशों में भूमि और अग्नि प्रधान होने से वहां पर ऋग्वेद तथा अथर्ववेद का विकास किया।
कहने का तात्पर्य यह है कि हमारे वैदिक ज्ञाताओं को संसार की समस्त लघु और विस्तृत जानकारी थी, तभी तो वे परिस्थिति के अनुकूल वेदों का प्रचार करने में सक्षम सिद्ध हो सके। वेदों में संपूर्ण विज्ञान की प्राप्ति हमको होती है। वेद ज्ञान का प्रकाश पुंज हैं, जिससे अखंड, अनंत, अपरिमित ज्ञान बोध होता है। मनुष्य की संस्कृति, सभ्यता और उन्नति का विकास हुआ है या अभी और विकास भविष्य में होगा, ये वैदिक विज्ञान के आश्रय से ही संभव है। धन्यवाद।
तो श्रोताओं, अभी आप सुन रहे थे वेदों में विज्ञान पर ये बहुत ही बेहतरीन व्याख्यान। अगर आपको ये वार्ता पसंद आई हो तो अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। जैसा कि हम बताते हैं कि हमारा रेडियो एक सामुदायिक रेडियो है जिसकी पहुंच रेडियो में केवल हल्द्वानी शहर तक है। लेकिन अगर आप दूर दराज पहाड़ों में या देश के किसी भी हिस्से में इस रेडियो को सुनना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल के जरिए आप इन कार्यक्रमों को सुन सकते हैं। Hello Haldwani नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है। आपके फीडबैक का बहुत बेसब्री से हमें इंतजार रहेगा। इसी के साथ अपने रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाजत। नमस्कार।